नमस्कार, मैं हूं सौमिल जैन, स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल india khabar live में। आज हमारे साथ हबीबगंज थाना के CSP श्री भूपेंद्र सिंह जी हमारे साथ हैं। हम उनसे बात करते हैं कोरोना को लेकर, कल के Lockdown को लेकर उनकी क्या विचार हैं और अभी आने वाले समय में कोरोना को लेकर क्या विचार हैं, ये हम जानते हैं। सबसे पहले सर, मैं जानना चाहता हूं कि कल Lockdown लगा था और एक Lockdown आज से एक साल पहले लगा था, उसमें और आज में क्या फ़र्क नज़र आया आपको?
जो कल Lockdown लगा है उसमें Bhopal की जो पब्लिक है, आम जन जो हैं, वो खुद ही अवेयर थे। पुलिस को बहुत ज़्यादा एफर्ट्स नहीं करने पड़े और लोगों ने अपने से ही उसका पालन किया है। खुशी की बात है। और जो पहली बार Lockdown लगा था वो एक लोगों को पता ही नहीं था कि Lockdown में क्या करना है। तो इस बार सबको पता था Lockdown में क्या करना है। बाय एंड लार्ज लोग अपने घरों में रहे और उन्होंने पूरी तरह से प्रशासन का सहयोग किया है। और कल के Lockdown एक इससे यह कि एक आम जन में अवेयरनेस भी हुई है कि अब कोरोना की सेकंड वेव जो है वो आ रही है और उससे बचाव करना है।
और पुलिस प्रशासन के द्वारा कई संदेश भी दिए जाते हैं जो social media पर वायरल हुए थे, जैसे कि तोड़ देंगे आपके शरीर का कोरा कोना, पर होने नहीं देंगे आपको कोरोना। तो ऐसे संदेश आगे भी दिए जाएंगे?
इस तरह के संदेशों की अब कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लोगों को अब हर तरह से कोरोना से कैसे बचाव करना है, लंबा समय हो, हो गया है लोगों का कोरोना के साथ इस लड़ाई में। अब आमजन जो है तैयार है और वो अवेयर है कि कैसे कोरोना से बचाव करना है। और कल 23 मार्च को 11 बजे जो सायरन बजेगा और जिसके बाद 2 मिनट तक सब लोग अपने स्थान पर खड़े रहेंगे और जिस पर ये कोरोना से बचाव के लिए मास्क पहनने के संदेश भी दिए जाएंगे, वो भी एक आम पब्लिक को अवेयरनेस का ही प्रयास है।
और आगे अगर कोरोना और केसेस बढ़ते हैं तो पुलिस प्रशासन इस पर और क्या कठोर कदम उठाएगा?
देखिए, हम, हमारी तो अपील है आम जन से कि आइए, कोरोना से बचाव बहुत आसान है। दो गज की दूरी और मास्क लगाना है ज़रूरी, ये दो चीज़ों से कोरोना से हमारा बचाव होता है। और तीसरा, ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपको अनावश्यक घर से बाहर ना निकलें, घर में आप रहें तो आप सुरक्षित हैं। अगर तीन चीज़ों के ऊपर आप अपने आप को चलते हैं, एक तो दो गज की दूरी रखें, मास्क लगा के रखें और अनावश्यक घर से ना निकलें, तो कोरोना से बचाव है।
और सर, प्रदेश में देखने को मिला है, अभी बजट भी आया था, उसमें आया था महिला थाने स्थापित किए जाएंगे प्रदेश भर में। तो आज महिलाओं को लेकर कई सवाल उठ रहे हैं, उनकी सुरक्षा पर सवाल उठ रहे हैं, इसके लिए पुलिस प्रशासन ने क्या कदम उठाए?
देखिए, इसके ऊपर मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा, ये शासन स्तर का मसला।
सर, आपकी दो जिम्मेदारी रहती हैं, एक तो आपके परिवार की भी जिम्मेदारी रहती है और पूरे देश की, पूरे प्रदेश की जिम्मेदारी रहती है। उन दोनों जिम्मेदारियों को आप कैसे निभाते हैं?
बड़े अच्छे से निभाते हैं, आ, क्योंकि समय के साथ साथ पुलिस का परिवार जो है वो भी ट्यून हो जाता है पुलिस की ड्यूटी के साथ। अगर हम बाहर ड्यूटी करते हैं तो हमारी घर में हमारी माँ, हमारी पत्नी हमारे परिवार को पालने के लिए उतनी ही मुस्तैदी से ड्यूटी करती हैं। तो ये तो एक हारमोनी बन जाती है मिलके हमारे परिवार के साथ और कहीं हमें कोई दिक्कत इसमें नहीं आती है।
जैसे हर घर के व्यक्ति को बताया जाता है कि बाहर मत निकलो, आपको भी आपके माँ बाप कहते होंगे, पत्नी कहती होगी कि नहीं जाओ बाहर, बहुत कोरोना है, तो उसको कैसे संभालते? वो इमोशनल होता है बहुत, उसको कैसे संभालते?
देखिए, ये बात सही है कि वो लोग भी इमोशनल होते हैं, किंतु वो ये नहीं कहते कि बाहर मत जाओ, वो कहते हैं बाहर जा रहे हैं मगर आप कोरोना से बचने के लिए जो चीज़ें हैं उन सबका पालन करें।
और फिर आप ड्यूटी के बाद भी घर जाते थे तो उसके बाद भी बच्चे आते होंगे, और तो उससे क्या सावधानी रखते हैं?
देखिए, उसका एक प्रोटोकॉल है ड्यूटी से जाने के बाद कैसे हमको नहाना है, कपड़े अपने धो धोने हैं, सब चीज़ें उनका हम पालन करते हैं, आज भी कर रहे हैं, तो जिसके कारण आ, हम अपने परिवार को सुरक्षित रख पा रहे हैं।
आखिरी संदेश हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को क्या संदेश देना चाहते कोरोना से, और ये Lockdown लगने वाला है, आगे लगेगा या नहीं?
देखिए, Lockdown लगेगा या नहीं इसके ऊपर मैं कोई कमेंट नहीं कर सकता, किंतु आम जन के लिए मेरी अपील है कि आप कोरोना के लिए दो गज की दूरी बना के रखें, मास्क पहनें और कम से कम पब्लिक प्लेस पे जाएं, भीड़ वाले स्थानों पे जाने से बचें। इसी में इससे बचाव है और बहुत आसान तरीके हैं जैसे हम इस बीमारी से बच सकते हैं। मेरी सबसे अपील है कि ज़्यादा समय घर पे गुजारें, अनावश्यक सड़कों पर ना आएं, आना हो तो मास्क पहन के आएं और दो गज की दूरी रखें और जैसे पहले हाथों को बिल्कुल साबुन से बार बार धोते थे वो आप करते रहें, कोरोना से आप बचे रहेंगे। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, हमें अपना अमूल्य समय देने के लिए। आप देखते रहे india khabar live. मैं सोमिल जैन, Bhopal.